Okay, in the last class we saw mode of propagation. तो हमने वहाँ पे तीन तरीके के मोड ऑफ propagation देखा था। आप याद करिए कि हम ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में कम्युनिकेशन लिंक इस्टेब्लिश कर रहे थे। यदि हमने ग्राउंड का यूज़ किया है, अर्थ की सरफेस का यूज़ किया है, तो इसे कौन सा propagation कहते हैं? ground wave propagation कहते हैं। यदि हमने एटमॉस्फेरिक लेयर्स का यूज़ किया है तो हम इसे कौन सा propagation कहते हैं? स्काई wave propagation कहते हैं। यदि हमने स्पेस का यूज़ किया है तो हम इसे कौन सा propagation कहते हैं? स्पेस wave propagation कहते हैं। आप याद करिए कि एनर्जी किसके प्रोपोर्शनल होती है। एनर्जी याद करिए E is equal to क्या होता था? H into frequency. यदि किसी सिग्नल की frequency बहुत ज़्यादा है तो उसका एनर्जी क्या होगा? हाई होगा। तो आप याद करिए कि सबसे ज़्यादा frequency किस में होती थी? स्पेस वेव कम्युनिकेशन के केस में। यदि इस केस में frequency ज़्यादा होगी तो इसकी एनर्जी हाई होगी। यदि एनर्जी हाई होगी तो ये एटमॉस्फेयर के लेयर्स को ये सिग्नल क्या करेगा? पेनिट्रेट कर जाएगा और कहाँ पे चला जाएगा? स्पेस पे चला जाएगा। उससे कम frequency किसकी होती है? स्काई wave propagation में। और सबसे कम frequency किस में यूज़ करते हैं? ground wave propagation में। आप याद करिए यदि ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में डिस्टेंस कम है तो हम इसे किस कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करेंगे? शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करेंगे। लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए कौन सा यूज़ करेंगे? स्काई wave propagation यूज़ करेंगे। और वेरी लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए हम स्पेस वेव कम्युनिकेशन यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम समझते हैं कि what is ground wave propagation. आप अच्छे से देखिए, ये क्या है? अर्थ है। ये क्या है? फ्री स्पेस है। ये जो लाइन मैंने बनाया है, ये ब्लैक ग्रीन, ये जो लाइन मैंने बनाया है, क्या मैं इस लाइन को इंटरफेस कह सकता हूँ? ये एक ऐसा इंटर, ये किसका इंटरफेस है? अर्थ और एयर का इंटरफेस है। दूसरी चीज़ देखिए, ये जो वेव प्रोपेगेट कर रही है रेड वन, ये जो वेव प्रोपेगेट कर रही है क्या इंटरफेस के अलोंग चल रही है? बिल्कुल चल रही है, ये ऑब्जर्वेशन है। और ये इस केस में हम किसका यूज़ कर रहे हैं? क्या हम अर्थ का यूज़ कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं। तो हम इसे कौन सा propagation बोलेंगे? ground wave propagation कहेंगे। इसमें frequency क्या होगी? कम होगी, याद करिए। और दूसरी बात, ये किसके लिए यूज़ करेंगे? शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए हम ground wave propagation use करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं what is surface wave. तो आप देखिए कि यहाँ पे यहाँ पे जो एक वेव है, ये जो वेव है देखिए क्या इंटरफेस के अलोंग चल रही है। याद करिए इंटरफेस क्या था, ये क्या है, अर्थ है, ऊपर क्या है, एयर है। ये जो रेड लाइन है वो क्या कहलाएगा, इंटरफेस कहलाएगा। तो ये जो वेव चल रही है क्या इंटरफेस के अलोंग चल रही है? बिल्कुल चल रही है। क्या along the surface of the earth चल रही है? बिल्कुल चल रही है। दोनों बातों का मतलब एक है, इंटरफेस और अलोंग द surface, दोनों बातों का मतलब एक है। लेकिन देखिए कि ये ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में जब ये वेव चली तो इसका धीरे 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 क्या हो रहा है, एटेन्यूएशन हो रहा है। तो यानी कि सरफेस वेव कैसी वेव को कहना चाहिए कि ऐसा एक ऐसी वेव जो अलोंग द इंटरफेस चले, अलोंग द इंटरफेस चले और साथ साथ उसका क्या हो, एटेन्यूएशन हो, ऐसी वेव को हम क्या बोलते हैं, सरफेस वेव कहते हैं। ये लाइन लिखी हुई है, a wave propagate parallel to the interface and decays vertically to it. देखिए क्या वर्टिकल डायरेक्शन पे डिके हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, यहाँ पे कम, यहाँ पे और कम, और कम, और कम, और कम, और कम। मतलब क्या एम्पलीट्यूड डिक्रीज हो रहा है, क्या एटेन्यूएशन हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। हम एटेन्यूएशन की डेफिनेशन भी बोलते हैं ऐसे कि एम्पलीट्यूड में रिडक्शन हो जाए तो उसे क्या बोलते हैं, एटेन्यूएशन बोलते हैं। तो ऐसी वेव को हम क्या बोलते हैं, सरफेस वेव बोलते हैं। तो सरफेस वेव का क्या नेचर है, अलोंग द surface चलेगी, अलोंग द इंटरफेस चलेगी और उसका एटेन्यूएशन होगा। अच्छा, अब सवाल ये है कि यदि इस तरीके की सरफेस वेव आपको जनरेट करना है तो कैसे करेंगे? उसका एक तरीका क्या है कि ये आपका ट्रांसमिटिंग Antenna है, इस Antenna को आप ग्राउंड के पास रखिए, नियर टू ग्राउंड रखिए, तो आपका कैसी वेव जनरेट होंगी, सरफेस वेव जनरेट होंगी। ये किस तरीके का कम्युनिकेशन होगा, GROUND WAVE PROPAGATION होगा। क्यों GROUND WAVE PROPAGATION होगा? क्योंकि हम अर्थ की सरफेस का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए GROUND WAVE PROPAGATION होगा। कैसे कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होगा? शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होगा। क्या इसमें फ्रिक्वेंसी ज़्यादा रखनी चाहिए? नहीं, इसमें सबसे, सबसे कम operating frequency इसी में रखते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि GROUND WAVE PROPAGATION में operating frequency क्या लेते हैं। GROUND WAVE PROPAGATION में operating frequency की मैक्सिमम वैल्यू क्या है? 2 मेगाहर्ट्ज़। मान लीजिए मैंने फ्रीक्वेंसी की वैल्यू 2 मेगाहर्ट्ज़ चूज़ कर ली, तो C is equal to क्या आता है, frequency into lambda, lambda is equal to C by F. यहाँ से मैंने इस वैल्यू को कैलकुलेट किया, 150 मीटर आया। मैंने लैम्डा को क्यों कैलकुलेट किया उसका रीज़न अभी पता चलेगा। आप कोई भी Antenna लीजिए, क्या इस Antenna की हाइट लेते हैं, कुछ कुछ उसकी dimension होती है, कुछ फिजिकल लेंथ होती है, बिल्कुल होती है।
किसी भी Antenna का dimension हमेशा वेवलेंथ के टर्म में देते हैं। किसके टर्म में देते हैं? वेवलेंथ के टर्म में देते हैं। तो आपने कभी सुना होगा कि Antenna की हाइट लैम्डा बाई फोर है, Antenna की हाइट लैम्डा बाई टू है। ऐसा Antenna जिसकी हाइट लैम्डा बाई फोर हो उसको हम मोनोपोल Antenna बोलते हैं। ऐसा Antenna जिसकी हाइट लैम्डा बाई टू हो उसको हम डाइपोल Antenna बोलते हैं। तो यहाँ से मैंने लैम्डा कैलकुलेट कर लिया, लैम्डा बाई फोर मतलब थर्टी सेवन पॉइंट फाइव मीटर, और लैम्डा बाई टू यदि चूज़ करूँगा तो कितना मीटर का Antenna लेना पड़ेगा? सेवेंटी फाइव मीटर का Antenna लेना पड़ेगा। हम कौन सा propagation यूज़ कर रहे हैं? Ground wave propagation use कर रहे हैं। बताइए ये Antenna कहाँ पे लगाना चाहिए? नियर टू ग्राउंड लगाना चाहिए कि ग्राउंड से बहुत ज़्यादा ऊपर लगाना चाहिए? तो मेरा जवाब है नियर टू ग्राउंड। क्यों? क्योंकि हमें क्या यूज़ करना है? अर्थ की surface का यूज़ करना है। और कैसी वेव जनरेट करनी है? Surface वेव जनरेट करनी है। Surface वेव कैसी होती है? जो surface के अलोंग चले और साथ साथ उनका क्या हो? एटेन्यूएशन हो। तो हाइट ऑफ Antenna क्या बोलते हैं? हाइट या dimension ऑफ Antenna किसके टर्म में देते हैं? वेवलेंथ के टर्म में। लैम्डा बाई फोर को कौन सा Antenna बोलते हैं? मोनोपोल। लैम्डा बाई टू को कौन सा Antenna बोलते हैं? डाइपोल। तो अब सवाल यह है कि मान लीजिए Antenna की हाइट मैंने तो ले ली, अब सवाल यह है कि Antenna को वर्टिकल रखा जाए कि हॉरिजॉन्टल रखा जाए। तो दोनों केसेस को देखते हैं। चलिए, ये एक फिगर है, इस फिगर में देखिए, इस फिगर में बहुत सारे कंक्लूज़न हम निकालेंगे। क्या-क्या कंक्लूज़न निकाल सकते हैं ये देखिए। ये एक Antenna है, इस Antenna को मैंने प्लेस किया है कहाँ पर? जेड एक्सिस पे। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये हमारा अर्थ है। पहले इस फिगर को ऑब्जर्व करिए, ये एक्स वाई प्लेन है। क्या एक्स वाई प्लेन अर्थ के पैरेलल है? है। पहला पॉइंट हमने ये नोट कर लिया। किसी भी Antenna का काम क्या है? To produce the electromagnetic wave. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में क्या होता है? एक इलेक्ट्रिक फील्ड और एक मैग्नेटिक फील्ड। ये ब्लैक वाला क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। और ये रेड वाला क्या है? ये जो रेड वाला जो वेक्टर बना हुआ वो मैग्नेटिक फील्ड है और वेव इस डायरेक्शन पे प्रोपगेट हो रही है। तो अब सवाल यह है कि wave propagation का डायरेक्शन कैसे फाइंड करें? तो इस रूल से फाइंड आउट करते हैं। इसका मतलब क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर को किसकी तरफ घुमाना है? मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर की तरफ। तो देखिए कैसे, आप अपना राइट हैंड यूज़ करिए, इलेक्ट्रिक फील्ड को हमेशा इन उंगलियों की तरफ रखिए और मैग्नेटिक फील्ड को हमेशा पाम के परपेंडिकुलर रखिए। इलेक्ट्रिक फील्ड को उंगलियों की तरफ और मैग्नेटिक फील्ड को पाम के परपेंडिकुलर रखिए। अब देखिए ई को एच की तरफ घुमाइए, you will get the direction of propagation. चलिए एक चीज़ ये हमने देख लिया। अच्छा, दूसरी चीज़ देखिए, क्या ये, ये जो कंडक्टर है, ये जो Antenna है, अर्थ के परपेंडिकुलर है? बिल्कुल है। क्या ये कंडक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड के पैरेलल है? बिल्कुल है। कैसे? ये कंडक्टर किस डायरेक्शन पे है? जेड डायरेक्शन पे। इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किसकी तरफ है? जेड डायरेक्शन की तरफ। ये कंडक्टर इसके परपेंडिकुलर है तो मैं, और ये कंडक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड के क्या है? पैरेलल है। दोनों चीज़ें देखिए, ये कंडक्टर अर्थ के परपेंडिकुलर है तो मैं ये कह सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड भी किसके परपेंडिकुलर होगा? अर्थ के परपेंडिकुलर होगा, परपेंडिकुलर होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किसकी तरफ है? जेड एक्सिस की तरफ है। तो जेड एक्सिस किसके परपेंडिकुलर है? अर्थ के। तो ये बात समझ में आई होगी कि यदि Antenna का ओरिएंटेशन वर्टिकल है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कैसा होगा, कैसा प्रोड्यूस होगा? वर्टिकल होगा। तो मैं यहाँ से एक कंक्लूजन ये भी निकाल सकता हूँ कि यदि ओरिएंटेशन Antenna का वर्टिकल है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कैसा होगा? वर्टिकली प्रोड्यूस होगा। तो vertically oriented antenna produces vertically electric field. तो अब बात यह है कि polarization कैसे, किससे डिफाइन करते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफाइन करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है? वर्टिकल है। तो यहाँ पे polarization कैसा होगा? वर्टिकल polarization होगा। चलिए इस, इसको देखते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये एक परफेक्ट इलेक्ट्रिक कंडक्टर है और किसी भी परफेक्ट इलेक्ट्रिक कंडक्टर का सिग्मा यानी कंडक्टिविटी कितनी होती है? इनफाइनाइट होती है। किसी भी परफेक्ट इलेक्ट्रिक कंडक्टर में दो फील्ड, एक परपेंडिकुलर और एक पैरेलल। पैरेलल को बोलते हैं टेंजेंशियल और परपेंडिकुलर को बोलते हैं नॉर्मल। किसी भी पर, परफेक्ट इलेक्ट्रिक कंडक्टर में जो टेंजेंशियल होता है, जो पैरेलल कंपोनेंट होता है, वो जीरो होता है। क्या होता है? जीरो होता है। तो इस जीरो का मतलब क्या है? यदि कंडक्टर के पैरेलल हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड, कंडक्टर के पैरेलल हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड, तो उसकी वैल्यू हमेशा आपको क्या लेनी है? जीरो लेनी है। इस चीज़ का मतलब क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो गया? शॉर्ट हो गया। मतलब आपको कहीं पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर के पैरेलल मिल जाए तो उसको हमेशा क्या करना है? जीरो करना है। जीरो करने का मतलब उसे क्या करना है? शॉर्ट करना है। मतलब यहाँ से एक कंक्लूजन मैं और भी निकाल सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा कंडक्टर के कैसा मिलेगा? परपेंडिकुलर मिलेगा। क्या पैरेलल मिलेगा? नहीं। चलिए इस केस में Antenna मतलब vertically oriented antenna produces vertically oriented electric field. Antenna का ओरिएंटेशन वर्टिकल है तो प्रोड्यूस polarization क्या होगा? वर्टिकल होगा। और polarization किससे डिफाइन करते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड से। ई क्रॉस एच रूल क्या बताता है? डायरेक्शन फाइंडिंग के लिए, मतलब डायरेक्शन ऑफ wave propagation को बताता है। इस चीज़ का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रिक फील्ड को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ घुमाना।
तो चलिए अब Antenna का ओरिएंटेशन अब इस बार हम ऐसा ना करके अब वर्टिक वर्टि पहले केस में वर्टिकल लिया था, अब हॉरिजॉन्टल लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे देखिए Antenna का ओरिएंटेशन, Antenna किस एक्सिस पे रखा है? एक्स एक्सिस पे। देखिए एक्स वाई प्लेन जो है क्या अर्थ के पैरेलल है? बिल्कुल है। जेड एक्सिस, जेड एक्सिस जो है क्या अर्थ के परपेंडिकुलर है? बिल्कुल है। इस Antenna का फंक्शन क्या है? To produce the electromagnetic wave. तो देखिए ये रेड वाला जो है इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये जो ब्लैक वाले जो वेक्टर बने हैं वो मैग्नेटिक फील्ड है। आपको कौन सा रूल लगाना है? E cross H rule. E cross H rule से क्या मिलता है हमें? ई क्रॉस एच रूल से हमें क्या मिल जाता है? Direction of propagation. इस चीज़ का मतलब क्या है कि rotate electric field towards magnetic field. Electric field को किसकी तरफ घुमाना है? मैग्नेटिक फील्ड की तरफ घुमाना है। तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ घुमा के देखिए कौन सा हाथ यूज़ करना है। We have to use right hand. ये फिंगर्स किसको बताती हैं? डायरेक्शन, ये इलेक्ट्रिक फील्ड को बताएंगे। और परपेंडिकुलर टू पाम किसको बताएगा? मैग्नेटिक फील्ड को। आप इलेक्ट्रिक फील्ड को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ घुमाइए, you will get the direction of propagation. अच्छा, ये बात हो गई। इसमें एक चीज़ और नोटिस करिए कि ये जो कंडक्टर है किस एक्सिस पे है? एक्स एक्सिस पे। इलेक्ट्रिक फील्ड भी किसकी तरफ है? एक्स एक्सिस की तरफ है। तो क्या इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस कंडक्टर के पैरेलल है? बिल्कुल है। क्या ये कंडक्टर अर्थ के पैरेलल है? बिल्कुल है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड भी अर्थ के कैसे होगा? पैरेलल होगा। एक चीज़ और नोटिस करिए, Antenna का ओरिएंटेशन कैसा? हॉरिजॉन्टल है। तो प्रोड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड भी कैसी है? हॉरिजॉन्टल है। Polarization किसकी हेल्प से देते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड की हेल्प से देते हैं। तो मतलब ये मैं बोल सकता हूँ कि horizontally oriented antenna produces horizontal, horizontal electric field, और या कि दूसरे वर्ड्स में ऐसा बोल सकता हूँ कि हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टली ओरिएंटेड Antenna कैसा polarization जनरेट करेगा? हॉरिजॉन्टल polarization जनरेट करेगा। अच्छा चलिए देखते हैं कि मान लीजिए कि नेक्स्ट पेज पे देखते हैं कि अच्छा इस चीज़ को याद करिए कि ये एक परफेक्ट इलेक्ट्रिक कंडक्टर है। सोच के देखिए इसमें कौन सा कंपोनेंट जीरो होगा। इसमें ये कौन सा कंपोनेंट होगा? पैरेलल वाला। पैरेलल वाले को क्या बोलते हैं? टेंजेंशियल। परपेंडिकुलर वाले को क्या बोलते हैं? Normal component. इसमें कौन सा कंपोनेंट जीरो होता है? ई टी जीरो होता है। यदि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो गया मतलब उस चीज़ का क्या मतलब है? वो क्या हो गया? शॉर्ट हो गया। तो चलिए देखिए कि हम यदि मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपने Antenna लिया, आप ground wave propagation की बात कर रहे हैं। Antenna का ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल, इलेक्ट्रिक फील्ड का ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल।
Produce polarization, horizontal polarization. मान लीजिए ये इलेक्ट्रिक, ये देखिए इसका फंक्शन क्या है, टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। देखिए ई और एच फील्ड कैसे डायरेक्शन फाइंड करेंगे, ई को एच की तरफ घुमाइए, you will get the direction of propagation. अब देखिए ये इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोपगेट करते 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 ये अर्थ की सरफेस पे आ गया। और अर्थ जो है, अर्थ को हम किसकी तरीके से ट्रीट करते हैं, एज अ कंडक्टर की तरीके से ट्रीट करते हैं। क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड जब अर्थ की सरफेस पे टकराया तो उसकी पैरेलल हो हो जाएगा क्या? बिल्कुल प्रोपगेट होते होते पैरेलल हुआ। यदि इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर के पैरेलल हो गया तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यदि इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर के पैरेलल हो गया तो वो जीरो हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। इसीलिए बोलते हैं कि ground wave propagation में आपको कौन सा polarization यूज़ करना है, वर्टिकल polarization यूज़ करना है, हॉरिजॉन्टल नहीं यूज़ करना है। हॉरिजॉन्टल के केस में क्या हो रहा है, short circuiting of electric field हो रहा है। एंड ground wave propagation के केस में जो Antenna का ओरिएंटेशन होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, वर्टिकल होना चाहिए। क्या हॉरिजॉन्टल होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। तो चलिए एक बार फिर से कंक्लूजन निकालते हैं। Conclusion of this lecture is, एक ऐसा वेव जो सरफेस के अलोंग चले और वर्टिकल डायरेक्शन पे इसका एटेन्यूएशन हो, उसे क्या कहते हैं, सरफेस वेव बोलते हैं। पहली चीज़, क्या इस केस में हम अर्थ का सरफेस यूज़ कर रहे हैं? बिल्कुल। इसे कौन सा propagation बोलेंगे, ground wave propagation. Frequency कैसी लेंगे, कम लेंगे। ये कम्युनिकेशन शॉर्ट डिस्टेंस पे होगा, इसलिए ये इसे हम क्या बोलेंगे, शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए ground wave propagation use करना चाहिए। Ground wave propagation में मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी, टू मेगाहर्ट्ज़ तक। यहाँ पे वेवलेंथ क्यों कैलकुलेट किया, क्यों कैलकुलेट किया, क्योंकि Antenna का जो डायमेंशन है किसके टर्म में देते हैं, वेवलेंथ के टर्म में। यदि लैम्डा बाई फोर Antenna है तो monopole antenna, lambda by two antenna है तो डाइपोल Antenna कहते हैं। यदि सरफेस वेव चाहिए तो Antenna को कहाँ लोकेट करना है, नियर टू ग्राउंड लोकेट करना है। चलिए इसके बाद देखिए इस Antenna का ओरिएंटेशन कैसा है, वर्टिकल है। क्या ये अर्थ के परपेंडिकुलर है? बिल्कुल है। क्या ये इलेक्ट्रिक, ये कंडक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड के पैरेलल है? बिल्कुल है। इलेक्ट्रिक फील्ड किसके परपेंडिकुलर है? अर्थ के। मतलब कि वर्टिकली ओरिएंटेड Antenna कैसा इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा? Vertically ओरिएंटेड फील्ड प्रोड्यूस करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड।
मतलब ये polarization कैसा प्रोड्यूस करेगा? Vertical polarization. कंडक्टर में ये कंपोनेंट क्या कहलाता है? पैरेलल कंपोनेंट या टेंजेंशियल कंपोनेंट। ये हमेशा आपको क्या लेना है? जीरो लेना है। और ये कौन सा पर, ये कौन सा कंपोनेंट कहलाता है? परपेंडिकुलर कंपोनेंट। इसको नॉर्मल कंपोनेंट भी बोलते हैं। ई क्रॉस एच रूल, इस चीज़ का मतलब क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड को किसकी तरफ घुमाना है? मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। इलेक्ट्रिक फील्ड को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ घुमाइए, you will get the direction of propagation. दूसरे केस में हमने क्या लिया था? दूसरे केस में हमने Antenna का ओरिएंटेशन कैसा लिया था? हॉरिजॉन्टल लिया था। हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टली ओरिएंटेड Antenna कैसा फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है? कैसा electric field? Horizontal electric field. तो polarization कैसा होगा? हॉरिजॉन्टल। ये इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोपगेट करते करते अर्थ की सरफेस से टकराया, स्ट्राइक किया, तो क्या अर्थ की सरफेस के पैरेलल हो जाएगा? मतलब वो जीरो हो जाएगा। ये टेंजेंशियल कंपोनेंट जीरो हो जाना मतलब शॉर्ट सर्किट हो जाना। तो कंक्लूजन क्या निकला? कंक्लूजन ये निकला कि हमें कौन सा polarization यूज़ करना? Vertical polarization. Antenna का ओरिएंटेशन कैसा होना चाहिए? वर्टिकल होना चाहिए। Antenna का लोकेशन कहाँ होना चाहिए? नियर टू ग्राउंड होना चाहिए। तो इस तरीके का हमने अभी तक कंक्लूजन निकाला। होपफुली ये आपको लेक्चर समझ में आया होगा। If you like this lecture then please like, subscribe and share it. Thank you very much.